हूथी पर हुए जबरदस हमले पर अमेरिका और ब्रिटेन को सीधी सीधी चेतावमी दी है इरान और हूथी ने मिलकर एलान कर दिया कि इस हमले के बाद से अब लाल सागर में दुश्मनों के सभी जहाजों पर भयंकर हमले शुरू होने जा रहे हैं खूदी पर खूदी हमले अमेरिका ब्रिटेन का बदला शुरू इस वक्त पूरे मिडलीस्क से लेकर मध्यपूरू एशिया तक जबरदस्त हमले हो रहे हैं मिडल इस्ट में इसरेल हमास को लगभग सौ दिनों से मिटाने की कोशिश कर रहा है लेकिन हमास अभी भी इसरेली सैनेकों को निशाना बनाया जा रहा है इधर मध्यपूरो एशियाई देश की यमन में मौजूद हो थी विद्रोहियों ने पिछले 40 दिनों के अंदर ऐसा घदर काटा हुआ है कि अमेरिका और इसरेल समेथ 15 देश होथी के हमलों से काप रहे है यमन से घजादर कांपे 15 देश लाल सागर में यमन के हूथी लड़ा के ना सिर्फ अमेरिका और इसरेल के कार्गो पर मिसाईयों और प्रोंच से हमले कर रहे है बलकि इसरेल और अमेरिका का साथ देने वाले 13 देशों के मालवाहत जहाजों को निशाना बनाया जा रहा है उन्हें पकड़ा जा रहा है लगभग 2000 से ज्यादा कार्गो शिप ने लाल सागर में हूथी के खौफ से जाना बंद कर दिया है हूथी ने लाल सागर में अपने हमलों से ऐसा हाहकार मचा दिया है कि अब अमेरिका और ब्रेटन ने लिलकर यमन में हूथी के खेकानों पर भी दहाशा हमले किया है अमेरिका और ब्रेटन ने यमन में घुसकर हूथी पर भायानक हमले किया है अमेरिकी मीडिया गिदावों के मुताबर हूथी पर अमेरिका और ब्रेटन ने मिलकर मिसाईलों और लड़ाको विमानों से हमले किया है रिपोर्ट के मुताबिक एक युद्धोत से तॉम हॉक मिसाइलों और लड़ाको जट से हूथी के ठिकानों पर हमला किया गया है दावों के मुताबिक यमन में हूथी की 16 लोकेशन पर 60 से ज्यादा टार्गेट्स को अमेरिका और ब्रेटन ने मिल कर दपा किया है जिसकी वज़े से हूथी को भारी नुकसान हुआ है हूथी के अधिकारी हुसैन अल-एजी ने सुईकार किया है कि अमेरिका और ब्रेटन जहाजों, पंडुपनियों और युद्धक विमानों ने बड़े पैमाने पर हमले किये हैं अमेरिका और ब्रेटन के हमले में घूथी के कम से कम पांच लोग मारे गए हैं जब कि 6 से जादा लोग खायल हुए हैं अमेरिका और ब्रेटन का ये हमला घूथियों पर हाल के दिनों में सबसे बड़ा हमला है राशबदी बाईडन ने इस हमले को बेहद जरूरी बताया है बाईडन ने अपने बयान में कहा हैं की यह हमले लाल सागर में हूथियों दौरा मालवाहक जहाज़ों पर किये जा रहे अब हूथबुर्व हमलों का सीधा जबाब है इतिहास में पहली बात जहाजों पर हमलों में एंटी शिप वैलेस्टिक मिसालों का इस्तिमाल हो रहा है। खूथियों के हमलों के चलते लाल सागर से गुजरने वाले 2000 जहाजों अपना रास्ता बदलना पड़ा है। बाइडन ने आगे कहा है कि लोगों और शिपिंग भूट वो बचाने के मैं और कड़े आदेश देने से पीछे नहीं प्रोका। खूथि का बदला लेगा एरान लाल सागर में विश्वयुद्ध। अमेरिका और योके के हमलों के बाद हूथियों ने भी जंग का एलान करते हुए जवाबी हमले शुरू कर दिये हैं। हूथि और विदेश मंत्री हुसैन अलेजी ने कहा है कि यमन पर हमला करने वाले अमेरिका और ब्रिटन को गंभीर परिराम भुगतने होंगे। हूथि वे द्रोहियों के कमांडर ने साफ कहा है कि अमेरिकी और यूके की सेना ने बड़े पैमाने पर आक्रामक हमला किया है जिसका हम मूतोर जवाब देंगे। अब आप ये भी जान लीजिए कि हूथी कहा कहा हमले कर रहा है और कैसे कर रहा है। मेरे पीछे की इस बोलती तस्वीर को आप बेहत बारीकी और गौर के साथ देखें क्योंकि इसका पूरा कच्छा चिटा भम तफसील से आपके सामने रखने जा रहे हैं। दरसल लाल सागर ये लाल सागर है जिससे समझना जरूरी है क्योंकि इस पर ड्रोन हमले किस तरह से हो रहे हैं वो आपको बताते हैं। हूती इस वक्त अमारिका और इस्वेल समेत 15 देशों के माल वाहक जहाज यानी कार्गो शिप कार्गो शिप कौन सी टार्गेट कार्गो शिप जो आपको इस वक्त जलते हुए नजर आ रहे होंगे। इस पर जबरदस खौसनाक हमले हूती के जरिये किये जा रहे हैं। इस विच अमारिका को जो दावा है वो यहाँ पर समझ लेना जरूरी हो जाता है। देखें यह पूरी अदन की खाड़ी है क्योंकि धीरे धीरे आपको बता रहे हैं कि किस तरह से ड्रोन अटैक कार्गो शिप पर टार्गेट करके किये जा रहे हैं। तरह सागर में कर रहा है। यानि कि लाल सागर में इसके हमले सबसे ज्यादा खौफनाक हो रहे हैं। तरगेट कार्गो शिप जो है वह जल कर खाक यहां पर को रही है, जिससे यह जो अलाका है वह जंगी इलाके में तबदील होता जा रहा है, बदलता जा रहा है जो इन तीन तस्वीरों के जरीरे आपको समझ आ रहा होगा। टार्गेट कार्गो शिप और यहां पर भी देखिए टार्गेट कार्गो शिप की बाद हम कर रहें